नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल फिटनेस गुरू में आपका हार्दिक स्वागत है आज फिर हम आपके लिए एक बहतरीन जानकारी लेके आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस परकार से आप अपने कोलेस्टोल को कंट्रोल में यानि किस अंतूलन में रख सकते हैं कोलेस्टरोल जो कि हमारे शेरीर में एक वसा के रूप में पाया जाता है और यह हमारे शेरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है मगर जब यही कोलेस्टरोल बढ़ जाए तो यह हमारे दिल के लिए बहुत ही बढ़ा खत्रा बन सकता है लेकिन क्या आपको पता है कि कोलेस्टोल के बढ़ जाने का मुख्य कारण क्या होता है इसका मुख्य कारण होता है हमारा गलत खानपान और एनियमित जीवन सैली जिसकी वज़े से हमारा कोलेस्टोल बढ़ जाता है क्योंकि आजकल की इस भागदोर भरी जिंदगी में व्यक्ति नए अपने खानपान पर ध्यान रख पाता है और नए ही अपनी दैनिक दिन्चर्या पर ध्यान रख पाता है और जिसके कारण हमारा शरीर बिमारियों का घर बनता चला जाता है वहीं इन सब बिमारियों में सबसे खतरनाक बिमारी होती है कोलेस्ट्रोल का बढ़ जाना जिससे की व्यक्ति को दिल की अनेक परकार की बिमारिया हो जाती है जिसकी वजह से व्यक्ति को हार्ट अटेक यानि की हार्ट स्टोक जैसी भायंकर बिमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है लेकिन यदि आप अपनी दैनिक दिन चर्या और खान पान में कुछ बदलाओ कर लेंगे तो आप अपने बड़े हुए कोलेस्टोल से होने वाली ऐसी भायंकर बिमारियों से बहुती आसानी से निजात प्राप्त कर सकेंगे तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको कोलेस्टोल के बारे में कुछ जानकारी देना चाहेंगे जैसे कि कोलेस्ट्रोल दो परकार का होता है गुड कोलेस्ट्रोल यानि की HDL और बैड कोलेस्ट्रोल यानि की LDL तो दोस्तों बैड कोलेस्ट्रोल यानि की LDL यह सरीर के लिए बहुत ही खतरनाक होता है जब यह शरीर में बढ़ जाता है तो यह धमनियों के अंदर थक्के को जमा देता है जिससे कि हमारी धमनिया कमलचिली हो जाती है जिससे कि विक्ति के अंदर हार्ट अटेक यानि कि हार्ट स्ट्रोक का खत्रा बढ़ जाता है और इसके सही विपरीत होता है Good Colesterol यानि कि HDL Good Colesterol जिसे कि हम HDL भी कहते हैं यह हमारे शरीर के बहुती फाइड़ मंद होता है यह हमारी धमनियों से LDL को कम करता है और इसे लीवर में भेज देता है जिसे कि यह लीवर से होते हुए शरीर से बाहर निकल जाता है इसके साथ ही जब HDL हमारे शरीर में परियापत मातरा में होता है तो यह शरीर को हार्ट अटेक यानि की हार्ट स्टोक के खतरे से बचा सकता है इसलिए हमें हमारे शरीर को स्वस्त रखने के लिए high cholesterol को कम करने की जूरूत होती है जिसके लिए हमें हमारे सरीर में high cholesterol को कम रखना चाहिए और आप अपने इस high cholesterol को, अपने खान पान और अपनी दैनिक दिन्चरिया पर ध्याण रख कर ही कम कर सकते हैं और इनके साथ हम आज इस वीडियो के जरिया आपको कुछ ऐसे घरेलो नुस्त के बताएंगे यानि कि कुछ घरेलो उपाई बताएंगे जिने अपना कर आप बहुती आसानी से अपने बड़े हुए कोलेस्टोल को कम करने के सबसे पहले और बहतरीन उपाई में हम आपको बत चला है कि रोजाना प्याज का सिवन करने से यह सरीर के हाई कोलेस्टोल को कम करके गुट कोलेस्टोल को बढ़ा देता है प्याज से हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए आपको तीन चीजों की आवशकता पड़ती है वह है एक लाल प्याज एक ग्लास चांच और थोड़ा स सेदा नमग और थोड़ी सी काली मिर्च मिला दीजिए इस परकार से इस पे का रोजाना सुभाई के समय सेवन करने से आप अपने हाई कोलेस्टरोल को कम कर सकेंगे प्याज के अंदर ऐसे पोशक तब तो मुझूद होते हैं जो हमारे कोलेस्टरोल को कम करने में बहुती दिजिए आपको रोजाना प्रते देन प्याज के साथ छांज का सेवन आउश्य ही करना चाहिए अपने उच्च कोलेस्टरोल याने की उच्च रक्तचाव को कम करने अप लहसून का भी ब्रोग कर सकते हैं लहसून हाई कोलेस्टोल को कम करने में बहुती कजब गरेल उपाय माना जाता है लहसून की कच्ची कलियों का सेवन करने से शरीर में खून का तक्का जमने की आशंका कम हो जाती है और इसके साथ ही इसके नियमित सेवन सी है दमनियों प्लाक के जमने को रोकता है जिसे रक्त चाप कम हो जाता है और शरीर का संकरमन से भी बचाव होता है इसलिए हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए आपको रोजाना सुबह खाली पेट लहसून की चार से पांच कलियों का से तो दोस्तो इस परकार से आप लहसून का सेवन करके उच्चे रक्तचाब से निजात प्राप्ते कर सकते हैं यानि कि आप हाई कोलेस्ट्रोल से संबंदित सभी बिमारियों से बच सकते हैं हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए आप धनिया का भी प्रयोग कर सकते हैं धनिया पाउडर जिसका प्रयोग हम खाना बनाने के लिए करते हैं मगर हम इसका प्रयोग अपने हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए भी कर सकते हैं धनिया पाउडर हाई कोलेस्टोल को कम करने के बचा सकता है धनिया के पाउडर का इस्तिमाल करने के लिए हमें एक ग्लास पानी और दो चमच धनिया पाउडर का इस्तिमाल करना होता है इस उपाय के दोरान आपको एक ग्लास पानी में दो चमच धनिया पाउडर मिला लेना है और इस पानी को अच्छी तरह से उबाले लेना है जब यह पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाए यानि कि एक से दो मिनट तक अच्छी तरह से उबल जाए तो आप इसे नीचे उतार लीजिए और इसके बाद इस पानी को ठंडा होने दीजिए और इसे चान कर आप एक अलग बरतन में डाले लीजिए इस तरह से तयार किया हो यह पानी जिसके अंदर आपने धनिया का पाउडर मिलाया है उसे आप दिन में दो बार आवश्य सेवन करें ऐसा रोजाना करने से आपको कुछ ही दिनों में फर्क नजर आने लगीगा अपने हाई कोलेस्टरोल को कम करने के लिए आप एवकाडो का भी प्रयोग कर सकते हैं एवकाडो तोचा के साथ साथ दिल के लिए भी बहुत ही फाइदवन साबित हो सकता है एवकाडो के अंदर विटामिन B6 और फॉलिक एसिड परचूर मातरा में पाये जाते हैं जो शरीर के हाई कोलेस्टरोल को कम करने का काम करते हैं इसके साथ ही इसके अंदर बीटा सीटो स्टेरॉल मौजूद होता है जो भोजन से मिलने वाले कोलेस्टरोल को नियंतरित रखता है एवकाडो के अंदर मोनोसैचुराइड वसा भी पाया जाता है जो दिल को सुरक्षित रखता है और बैड कोलेस्टरोल यानि की LDL को बढ़ने नहीं देता है तो दोस्तो एवकाडो का सेवन नियमत तोर पर यदि आप करेंगे तो आप अपने उच्चे रखतचाब की सिकायत से बच सकेंगे उच्चे रखतचाब यानि की अपने हाई कोलेस्टरोल को कम करने के लिए आप जई का भी सेवन कर सकते हैं और जई का सेवन करके आप इनसे निजात भी प्राप्ते कर सकते हैं जई जिसे हम ओट्स भी कहते हैं जई के अंदर बीटा गुलुकें तत्व मौजूद होता है जो कि शरीर के बेट कोलेस्टरोल को अवसोसित करके उसे गुट कोलेस्टरोल में बदल सकता है इसलिए यदि आपको अपने शरीर का हाई कोलेस्टरोल नियंतित रखना है तो आपको अपने सुभाई के खाने में जई यानि की ओट्स का सेवन करना सुरू कर देना चाहिए और इस तरह से यदि आप सुभाई के समय जई का सेवन करते हैं तो आप अपने उच्चे रक्तिचाप की समश्या से निजात पराप्त कर सकते हैं इन सभी घरेलो उपायों के साथ साथ आपको दुम्रपान का सेवन भी बंद कर देना चाहिए क्योंकि सिगरेट के अंदर पाये जाने वाला एक्रोलिन हमारे शरीर के गुट कोलेस्टोल यानि की HDL जो की हमारे शरीर में जमा बेड कोलेस्टोल को लिवर तक पहुंचाता है उसे लिवर तक पहुंचाने में बादा डालता है जिससे सरीर में हाई कोलेस्टोल की परेशानी होती है इसके साथ ही यदि आप रोजाना धुम्रपान करते हैं तो इससे धुम्रपान करने वाली व्यक्ति को हर्ट अटेक यानि की हर्ट स्टोक जैसी बिमारे होने का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए आपको अपने हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए धुम्रपान का सेवन करना बिलकुल ही छोड़ देना चाहिए और इन सभी नुस्कों के साथ-साथ आपको हाई कोलेस्टोल को कम करने के लिए रोज़ाना सुबह अथवाश siam को ए और सेर या फिर वयायाम भी करना चाहिए जिससे जल्दी ही आपका हाई कॉलिस्ट्रोल कम हो जाता है रोज़ाना वयाम करने से शेरीर में गुड कोलिस्ट्रोल बढ़ता है और इससे शरीर में अत्रिक्त वसा भी जमा नहीं हो पाता है इसलिए रोजाना आपको 15-20 मिनट के लिए वियायाम जरूर करना चाहिए जिससे आपका शरीर भी स्वस्त रहेगा और आपके शरीर का कोलेस्टॉल भी लेवल में रहेगा तो दोस्तो हमारी ये जानकारी हाई कोलेस्टॉल को कम करने की यदि आपको पसंद आई हो तो नीचे कमेंट बोक्स में आप कमेंट आवश्य दें और यदि इन सब के बाद भी आपका कोलेस्टॉल संतुलित नहीं हो पाता है तो आपको अपनी देनिक दिन्चर्या में बदलाव और संतुलित आहर का सेउन करने की बहुत ज़्यादा जरूत हो जाती है और इसके साथ ही आपको किसी अच्छे डॉक्टर से प्रामरश अवश्य ही ले लेना चाहिए तो दोस्तो हमारी ये जानकारी हाई कोलेस्टॉल के बारे में यदि आपको पसंद आई हो तो किरपया इसे लाइक अवश्य करें और इसे अपने मित्रों तक पहुंचाने के लिए किरपया इसे शेयर भी करें यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल फिटनेस गुरु सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरपया इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल के जरी हम आपके पास नई वरोचक जानकारिया भेश सकेंगे धन्यवाद दोस्तो क्योंकि पास बाँ के वरोचक ठामारेश और तक बाँ को